Hello students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है आपका इस चैनल पे। इस चैनल पे आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सकें। लास्ट क्लास में मैंने आपको ऑस्मो कन्फॉर्मर और रेगुलेटर के बारे में बहुत बड़ी बड़ी कहानियां सुनाई थी, ठीक है। तो मैंने आपको यूरी हेलाइन बताया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि जो ऑर्गेनिज्म मैराइन एनवायरनमेंट में रहते हैं, अगर हम शार्क, मिक्सिन वगैरह को छोड़ दे तो 90% ऑफ जो मैराइन ऑर्गेनिज्म रहते हैं वो बहुत वाइड रेंज ऑफ सॉल्ट को टॉलरेट कर लेते हैं। उन्हें हम ऑस्मो कन्फॉर्मर या उन्हें हम यूरी हेलाइन कहते हैं। एक्चुअली जो wide range of salt tolerate कर लेता है उसको हम यूरी हेलाइन कहते हैं, जो कम नहीं सह पाता उसको स्टेनो हेलाइन कहते हैं। हेलाइन का मतलब होता है स्लैनिटी, स्लैनिटी मतलब नमक, ओके। तो बहुत ज़्यादा जो नमक का एनवायरनमेंट सह जाता है बच्चों उसको हम कहते हैं यूरी हेलाइन, और जो नहीं सह पाता उसको कहते हैं स्टेनोहेलाइन, ठीक है। ऑस्मो कन्फॉर्मर में मैंने आपको क्या पढ़ाया था? ऑस्मो कन्फॉर्मर में मैंने आपको पढ़ाया कि जो ऑर्गेनिज्म अपना जो इंटरनल सॉल्ट एंड water का कॉन्सेंट्रेशन होता है वो बदलते हुए एनवायरनमेंट के साथ क्या कर लेते हैं, बदलते रहते हैं, चेंज करते रहते हैं, उन्हें आप कहते हैं ऑस्मो कन्फॉर्मर। ऑस्मो रेगुलेटर क्या रहते हैं, वो कहीं भी रहें पर वो अपने ऑस्मोलैरिटी में कोई चेंज नहीं करते। Then what is osmolarity? Osmolarity is the molarity और moles present in the per litre of the water और पर लीटर ऑफ the solution, ठीक है। Now let's talk about the water and solute regulator regulation in the fresh water environment, ठीक है। अब हम लोग इसमें ये पढ़ने वाले, मैंने आपको इसके बारे में थोड़ा थोड़ा सा बता भी दिया था, ठीक है। इसमें हम लोग ये पढ़ाने वाले हैं कि किस तरीके से जो फ्रेश water में रहने वाले ऑर्गेनिज्म रहते हैं वो अपने शरीर में नमक और पानी को रेगुलेट करते हैं। क्योंकि आपको पता है होता क्या है कि जब मैं आपको पहले ये सब छोड़िए, पहले मैं आपको समझाती हूँ कि उनको क्यों ऐसा करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर वो नहीं करेंगे तो क्या होगा। अब आप समझिए, जैसे कोई भी फ्रेश water ऑर्गेनिज्म है, कोई मछली ही है, अब मछली के अंदर मछली के अंदर सॉल्यूट का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, प्योर water का कॉन्सेंट्रेशन कम है एज कंपेयर टू बाहर के एनवायरनमेंट के के कंपैरिजन में। बाहर के एनवायरनमेंट में खूब सारा फ्रेश water है, नदी में खूब सारा फ्रेश water है, इतना सॉल्यूट नहीं है। तो ऑस्मोसिस क्या कहता है? ऑस्मोसिस ये कहता है कि हमेशा प्योर water का मूवमेंट हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की ओर होगा। पर मछली जो है, अगर नदी का पानी पूरा मछली में घुसने लगेगा तो मछली फट जाएगी, फट जाएगी कि नहीं फट जाएगी? और मछली फट गई तो मर गई। इसलिए उन्हें हमेशा अपने बॉडी में water और सॉल्यूट को मेंटेन करना है, नहीं तो पता चला पूरा पानी घुस गया, मछली फट गई और बेचारी मर गई, ठीक है। अब आ, ये भी है कि अगर उनकी बॉडी में अगर उनकी बॉडी में वो बहुत पानी रिमूव करेंगे, जैसे आता गया एक्स्ट्रा वो रिमूव करते गई, तो बॉडी का सॉल्यूट जो है, जो नमक है, वो भी बाहर चला जाएगा। तो वो बेचारी जो है, मैडम उनका बीपी लो होगा, अरे बेटा बीपी अपना लो होता है, तो उनका सॉल्यूट भी कम हो जाएगा, सॉल्यूट कम हो जाएगा तो मे बी वो उस चक्कर में मर जाए।
तो फ्रेश वाटर ऑर्गेनिज्म हो चाहे मेराइन वाटर ऑर्गेनिज्म हो चाहे हम लोग हो, हम सभी को जीवन, जीवित रहने के लिए पानी और नमक इन दोनों में बैलेंस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर नहीं होगा तो हमें कुछ ना कुछ बीमारियां होती रहेंगी। तो अब हम लोग बात करेंगे कि उन ऑर्गेनिज्म के बारे में कि जो फ्रेश वाटर में रहते हैं और किस तरीके से सॉल्यूट और सॉल्वेंट का नियंत्रण करते हैं। ठीक है, चलिए, water is a solvent. Okay, protozoa जैसे कि amoeba, paramecium have the contractile vacuole that pump out the excess water. बिल्कुल सही बात है। जैसे कि मान लीजिए कोई अमीबा और पैरामीशियम रहता है, मैं अभी फिशेस की बात नहीं कर रही हूँ, फिशेस की बात अभी थोड़ी देर में करेंगे। तो फ्रेश वाटर ऑर्गेनिज्म में सबसे पहले कौन आता है? प्रोटोजोआ, और कौन आता है भैया? पैरामीशियम आता है। पैरामीशियम और अमीबा के पास एक होता है कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल। क्या होता है बच्चों? Contractile vacuole. कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल का पता है आपको काम क्या है? अब पानी में रहेगा अमीबा, ठीक है, अब पानी का प्योर वाटर का कॉन्सेंट्रेशन कहाँ ज्यादा है भाई? नदी में ही ज्यादा होगा ना, अब अमीबा की बॉडी में तो होगा नहीं। अब ऐसे नदी का पानी अमीबा में भरने लगे तो बेचारा वो तो गया काम से। तो वो क्या करता है कि पानी एक्सेस अंदर तो आएगा ही, सीधी बात है, पर उसके पास एक कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल होता है जो एक्सेस वाटर को कॉन्ट्रैक्ट हो होके हो होगा ऐसा भरेगा बाहर करेगा, भरेगा बाहर करेगा, भरेगा बाहर करेगा, और इस तरीके से पूरा पानी जो है वो बाहर करता रहता है। आई बात समझ में? तो जिनके पास भी कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल होता है वो हमेशा एक्स्ट्रा वाटर को कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल में भर भर के भर भर के बाहर करते रहते हैं। ठीक है, अब हम लोग बात करेंगे कि मछलियों के बारे में। Let's talk about the fishes जिनके पास कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल नहीं है। To minimize the gain of water and loss of salt by the specialized body cover in the form of scale or the adipose tissue. ठीक है, अब मेरी बात को ध्यान से समझिएगा कि अगर अच्छा, अगर आप लोग कहाँ रहते हैं, अगर हम लोग कहाँ रहते हैं बच्चों, अगर हम लोग मतलब मछली हैं, सपोज that हम लोग, if Shipra, if your Shipra madam is fish, then what will happen? तो वही बात है कि पानी अंदर आएगा, पानी अंदर आएगा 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 आएगा, तो क्या होगा बताइए, मछली के फटने के चांसेस हैं। अब अगर मछली एक्सेस वाटर रिमूव करती है तो सॉल्ट भी रिमूव होगा कि नहीं होगा? तो मछली के पास एक ऊपर हार्ड कवर होता है जिसकी वजह से एक्सेस गेन भी नहीं होता पानी का और ना ही बहुत ज़्यादा लॉस होता है, क्योंकि अगर सॉल्ट लॉस भी होगा ना तो स्केल उसे पकड़ लेंगे और फिर डिफ्यूज करके शरीर में भेज देंगे। मेरी बात समझे आप कि सॉल्ट अगर रिमूव भी होगा तो क्या करेंगे, स्केल प्रोटेक्टिव कवरिंग है, वहीं पर सॉल्ट रुक जाएगा और फिर वापस से बॉडी में चला आएगा। तो स्केल की वजह से कभी भी सॉल्ट और वाटर बहुत ज़्यादा रिमूव नहीं होते।
Do not drink water to reduce the need of expel of excess water, ठीक है। हमेशा ये याद रखिए कि जो फ्रेश वाटर वाली मछलियां रहती हैं, ठीक है, फ्रेश वाटर वाली, जब मराइन वाटर की छोड़िए, जो फ्रेश वाटर वाली मछलियां रहती हैं ना, वो कभी भी पानी नहीं पीती हैं बहुत ज़्यादा, ठीक है। आप ये सोचेंगे बहुत ज़्यादा पानी निकाल रही हैं तो पानी पीती होंगी, नो, वो कभी भी बहुत ज़्यादा पानी नहीं पीती हैं। हमेशा याद रखिए उनकी बॉडी में जो पानी आता है उतना ही पानी आता है जितना उनको ज़रूरत होती है, इसलिए शरीर में बहुत ज़्यादा पानी की अधिकता कभी नहीं होती, जबकि मराइन वाटर वाली पीती हैं, ठीक है। तो ये कभी भी बहुत ज़्यादा पानी नहीं पीती हैं और अगर एक्स्ट्रा वाटर भी हो गया है तो गिल से रिमूव कर देती हैं या तो ये यूरिन से रिमूव कर देती हैं, ठीक है। ये हमेशा बहुत ही कम यूरिन प्रोड्यूस करती हैं, तो अगर ये एक्स्ट्रा वाटर भी हो गया इनके शरीर में तो ये यूरिन से रिमूव कर देती है। तो हमेशा याद रखिए जो फ्रेश वाटर फिशेज रहती हैं वो पानी नहीं पीती हैं, जबकि मैराइन वाटर फिशेज पानी पीती हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। फ्रेश वाटर फिशेस कभी भी पानी नहीं पीती हैं, वो मुंह खोल के सिर्फ उतना ही पानी लेती हैं जितना उनको ज़रूरी होता है ऑक्सीजन देने के लिए, और फिर उसे गिल से रिमूव कर देती हैं या यूरिन से रिमूव कर देती हैं, ठीक है। The presence of ionocyte chloride cell which can actively uptake the salts from the surrounding water. Uh, surrounding water has less than 1 mm NaCl and plasma concentration has more than a 100 mm uh, uh, concentration of salt, therefore uptaken actively. अब मेरी बात को ध्यान से समझना, क्योंकि तुम फ्रेश वाटर में रह रही हो, कौन? मछली। अब मछली क्या है, ये अपनी कहाँ रह रही है बेचारी, ये बेचारी रह रही है फ्रेश वाटर में, ठीक है। अब ये जो मछली बेटा फ्रेश वाटर में रह रही है तो फ्रेश वाटर में पानी का कॉन्सेंट्रेशन तो बहुत ज़्यादा है, एक्सेस पानी को कैसे रिमूव करेगी वो? यूरिन से रिमूव करेगी या गिल से रिमूव करेगी? ज़्यादा पानी वो रिमूव कर नहीं सकती क्योंकि स्केल है, ज़्यादा नमक वो रिमूव नहीं कर सकती क्योंकि स्केल है। पर बात ये है कि शरीर में नमक की ज़रूरत, अगर लॉस हो गया नमक या नहीं भी हुआ है तो नमक की ज़रूरत तो है। अब बाहर फ्रेश वाटर में नमक का कॉन्सेंट्रेशन कितना है? सिर्फ वन मिलीमोलार NaCl, ठीक है। वाटर में नमक का कॉन्सेंट्रेशन कितना है? वन मिलीमोलार NaCl, ठीक है, वन मिलीमोलार NaCl। जबकि यही फिश की बॉडी में कितना है, समझिए बात को, फिश की बॉडी में कितना है? More than hundred, more than hundred millimolar, ठीक है। अब बॉडी में हायर कॉन्सेंट्रेशन सॉल्ट है और यहाँ पानी में lower concentration of the salt है। अब फिश को लेना है तो उसे खींचना पड़ेगा, तो फिश क्या करती है कि वो उनके पास एक स्पेशल टाइप्स ऑफ सेल्स होती है जिन्हें आप कहते हैं आइनोसाइट, आइडोसाइट कुछ कह सकते हैं। ये सेल पानी जो अंदर आ रहा है उससे फटाफट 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 सॉल्ट को चिपकाती रहती, चिपकाती रहती, चिपकाती रहती, फिर बाद में ब्लड में मिक्स कर देती हैं। तो इससे मछली के शरीर को कभी भी नमक की कमी महसूस नहीं होती, ठीक है। चलिए देखें <coughs> डायग्राम देखिए, तो ये फ्रेश वाटर फिश है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये she she always drink less water, ठीक है, खाना खाई पानी ली, ठीक है। उसके बाद इनके पास गिल्स होते हैं, पानी के थ्रू आयन्स आएंगे और तो आयन्स क्या करेंगे, आयन्स मतलब NaCl नमक वगैरह आएगा, तो गिल्स से जब पानी बाहर करेगी तो उससे भी वो लोग क्या ले लेंगे, गिल्स फटाफट, गिल्स के पास क्या होती है, आइनोसाइट सेल्स होती है जो कि फटाफट नमक को ले लेती हैं। इवन बाहर भी जो एनवायरनमेंट में पानी है वहां से भी गिल्स सॉल्ट को ले सकता है क्योंकि इसके पास आइनोसाइट सेल्स होती हैं, ठीक है। जो मछली होती है वो हमेशा यूरिन के थ्रू अपने बॉडी के एक्स्ट्रा वाटर को बाहर करती है। उसके बाद अगर फ्रेश वाटर में रहने के बाद तो पानी की कमी होती नहीं है, पर अगर हो गई तो वो स्किन से थोड़ा बहुत पानी ले सकती है, और अगर पानी की अधिकता हो गई जो कि होनी ही है, वो स्किन से बाहर भी कर सकती है। तो पानी वो कहाँ कहाँ से बाहर कर सकती है, एक तो गिल से बाहर कर सकती है, एक तो स्किन से बाहर कर सकती है, एक तो डाइल्यूटेड यूरिन से बाहर कर सकती है। आई बात समझ में? So gills have the special types of cells called as ionocyte cell which trap the NaCl from the water directly और water came from the mouth. Okay, आई बात समझ में? कोई दिक्कत इसमें? So so this is the fresh water fishes. कोई दिक्कत इसमें, कोई uh, कोई परेशानी तो होगी नहीं इसमें, ये बड़ा ही आसान है। तो हमेशा याद रखिए जो रेड वाला एरो बता रहा है, ये रेड वाला एरो बता रहा है कि मुंह से क्या लेके आती है मछली, मुंह से लेके आती है भैया, यहाँ से लेके आती है Na plus, K plus और Cl minus, ठीक है। जबकि ब्लू वाला एरो हमको ये बता रहा है कि हम डायरेक्टली पानी से भी आयंस को ले सकते हैं, तो स्किन भी आयंस ले सकती है, मुंह से भी आ सकते हैं और गिल से भी आयन आप ले सकते हैं। तो मछली के शरीर में कभी भी आयंस की कमी महसूस नहीं होती है। So this is all about the water and solute regulation in the fresh water fishes. Okay, अच्छा, फ्रेश वाटर फिशेस के साथ ये भी एक जो है गड़बड़ी है बच्चों कि अगर इनको आप मराइन Environment में रख देंगे ना तो ये मर जाएंगी। मराइन Environment में रख देंगे तो क्यों मर जाएंगी बताइए? मराइन Environment मतलब अगर समंदर में आप इन्हें रख देंगे तो समंदर में नमक ज़्यादा और पानी, नमक बहुत ज़्यादा है, आप जैसे ये पहुंचेंगी तो इनके शरीर में फ्रेश वाटर अच्छा हो गया ना, ज़्यादा हो गया क्योंकि ये फ्रेश वाटर से आई हैं। तो हमेशा क्या कहता है ऑस्मोसिस? ऑस्मोसिस ये कहता है कि हायर वाटर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर वाटर कॉन्सेंट्रेशन की ओर जाएंगे। तो मछली के पास प्योर वाटर ज़्यादा है और एनवायरनमेंट में प्योर वाटर कम है, तो मछली अपना सारा पानी जो है वो रिलीज करने लगेगी और वो वहीं मर जाएगी। तो 90% जो फिशेज होती हैं वो हमेशा उसी जगह पे रहती हैं जहाँ पर उन्हें जो है रखा जाता है। थोड़ी बहुत फिशेस की बात अगर हम छोड़ दें तो बात अलग है। जैसे सैल्मन, सैल्मन एक फिश होती है बच्चों जो कि रहती फ्रेश वाटर में है, ठीक है, फिर वो पूरा जीवन सी वाटर में बिताने जाती है, फिर उसके बाद वो जब बच्चे देना होता तो फिर फ्रेश वाटर में आती, तो वो हमेशा मूव करती रहती, उनकी बात अलग है। Now Now let's talk about the marine environment. Okay, तो फ्रेश Water में रेगुलेशन आपको समझ में आया। Let's talk about the कि मराइन Environment के जो ऑर्गेनिज्म है वो कैसे मेंटेन करते हैं। तो, अ, फ्रेश Water में आपने क्या सीखा कि पानी जो है वो माउथ से अंदर आता है, पर अगर एक्सेस हो गया तो कहाँ से बाहर निकलेगा, गिल से, यूरिन से और स्किन से। जो आपके आयंस होते हैं वो जो है पानी के थ्रू मुंह से भी अंदर आ सकते हैं, गिल्स से भी एब्जॉर्ब हो सकते हैं और स्किन भी आयंस को एब्जॉर्ब कर सकती है, ठीक है। तो इस तरीके से उनकी बॉडी में पानी का भी मेंटेनेंस रहता है और हमेशा सॉल्यूट का भी मेंटेनेंस रहता है, ठीक है। Sea water usually have the osmolarity about 1000 osmole per litre, मतलब 1000 मोला, मोल होते हैं एक लीटर पानी में, जो कि बहुत ज्यादा है। ओके, ह्यूमन की ऑस्मोलैरिटी कितनी होती है, 300 ऑस्मोल पर लीटर, मतलब 300, 300 moles in 1 litre of 300 moles of solute in 1 litre of water, ठीक है। The osmoregulatory problems in the marine situation are opposite in those in the fresh water, बिल्कुल फ्रेश Water से बिल्कुल अलग होता है। Marine bony fishes have the body fluid hypotonic to the sea water and thereby they tend to lose the water from the body through the permeable surface. To compensate for the water loss, marine body fishes drink sea water. ठीक है, अब मेरी बात को ध्यान से समझना ना, बिल्कुल यहाँ पर समझना। However, drinking sea water result a gain of excess salt, बिल्कुल सही बात है। So the ionocyte and chloride cells of the gill membrane of the marine body, marine bony fishes help to eliminate the excess monovalent ion from the body fluid to the sea water. Divalent cation are generally eliminated through the fecal matter. आइए भाई, अब मैं आपको इससे पूरी बातें समझाती हूँ। अब ये जो मैराइन फिश है, ठीक है, मैराइन फिश मतलब ये कहाँ रह रही है बच्चों, ये रह रही है अपना समंदर में, ठीक। ये जो मैराइन फिश है ये कहाँ रह रही है बच्चों, समंदर में रह रही है। अब समंदर में आ, समंदर का जो पानी है उसकी ऑस्मोलैरिटी कितनी है, 1000 ऑस्मोल पर लीटर, मतलब एक लीटर पानी में 1000 मोल्स ऑफ सॉल्यूट है, मतलब नमक के हैं। अब क्या होगा मुझे बताइए, अब मछली की बॉडी के अंदर फ्रेश Water ज़्यादा है और एनवायरनमेंट में फ्रेश Water कम है, ठीक है। जैसे इसके अंदर फ्रेश Water क्या है बच्चों, ज़्यादा, और इसके अंदर फ्रेश Water क्या है, कम, ठीक। सो इसके अंदर, अ, जो आपका फ्रेश Water बॉडी के अंदर ज़्यादा है और इसके अंदर कम। ऑस्मोसिस प्रक्रिया के दौरान एच टू ओ बाहर आने लगेगा और अगर पानी बाहर आने लगेगा तो मछली को शरीर के पानी की कमी हो जाएगी। तो मछली हमेशा, मराइन फिशेस हमेशा पानी पीती रहती हैं, पर जब पानी पिएंगी तो नमक का कॉन्सेंट्रेशन भी शरीर में बहुत ज़्यादा होने लगेगा। तो इनके जैसे गिल्स थे, जैसे फिर फ्रेश Water के पास भी गिल्स थे, अ, जो आपकी <coughs> क्लोराइड सेल्स थी वो नमक ले रही थी, पर इनकी जो क्लोराइड सेल्स होंगी, एक्चुअली क्लोराइड सेल्स जो होती है ना वो नमक को बैलेंस करती हैं। अगर मान लीजिए, अ, शरीर में नमक की कमी है तो वो नमक देती हैं और शरीर में नमक ज़्यादा है तो नमक को बाहर निकालती हैं। तो इनके गिल्स के पास भी क्लोराइड सेल्स होती हैं, ये सेल्स शरीर में आने वाले जो, अ, आपके नमक हैं उनको बाहर निकालती हैं। कुछ जो जैसे कि कौन कौन से नमक को बाहर निकालती हैं, कौन कौन से आयन को, Na plus को, K plus को और क्लोराइड माइनस को। ये कौन से आयंस होते हैं? मोनोवेलेंट आयंस। और कुछ जो आयंस रहते हैं जैसे डाईवेलेंट मैग्नीशियम, जो आपका मैग, आपका एम जी प्लस टू और S O two minus, they are the divalent cations और एनायंस, ये फीकल मैटर से बाहर होते हैं। मेरी बात आप समझे कि जो भी मराइन वाटर फिशेस होती है वो हमेशा पानी पीती रहती हैं, क्योंकि प्योर वाटर का कॉन्सेंट्रेशन मराइन फिश के अंदर ज़्यादा है और एनवायरनमेंट में फ्रेश वाटर का कॉन्सेंट्रेशन कम है। तो अगर ऐसा हुआ तो पूरा पानी एनवायरनमेंट में रिलीज हो जाएगा, इससे मछली मर जाएगी। तो मछली क्या करती है, कंटिन्यूसली पानी पीती रहती है। आई बात समझ में? पीती रहती है, ओके। तो पानी पीने से क्या होता है, पानी पिएगी तो नमक भी बहुत ज्यादा आएगा, अब नमक आएगा तो भी मर जाएगी। तो इनके गिल्स के पास एक आयनोसाइट सेल्स होती हैं जो कि नमक को बाहर करती रहती हैं और फीकल मैटर से भी कुछ आयंस बाहर हो जाते हैं। तो गिल्स से भी बाहर हो रहे हैं, एक्टिव ट्रांसपोर्ट मतलब दम लगा लगा के बाहर किया जा रहा है एक्टिव ट्रांसपोर्ट मतलब, और फीकल मैटर से भी बाहर होती हैं, ठीक है। So this is the regulation of the marine fishes in the marine environment. Now let's talk about us कि हम किस तरीके से मेंटेन करते हैं। अच्छा, हमारे साथ भी ये है ना, मैमल्स के बारे में बात करूं तो ऊंट के बारे में बात करूं, कंगारू रैट के बारे में बात करूं और अपने बारे में बात करूं, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। Humans for example die if they lose around 12% of the body water. बिल्कुल सही बात है कि अगर हम अपने शरीर का 12% वाटर लॉस करेंगे तो हम मर जाएंगे। पर यही अगर डेजर्ट एनिमल्स की बात करें, ठीक है, are well adapted to minimize, minimize water loss. Kangaroo rat for example loss little water that they can recover 90% of the loss by using the metabolic water which is from the different cellular activity. अब मेरी बात को बिल्कुल ध्यान समझिएगा। अपने साथ ये है कि हम लोग जो है एक्सक्रीशन के दौरान क्या निकालते हैं बच्चों बाहर, हम अपने एक्सक्रीशन के दौरान यूरिया को बाहर निकालते हैं, ओके। और यूरिया को बाहर निकालने के लिए कम से कम मिनिमम 1 लीटर ऑफ वाटर हम अपने शरीर से बाहर निकालते हैं। पर जो लोग डेजर्ट में रहते हैं जैसे कि कंगारू रैट, जैसे कि कैमल, कंगारू रैट के बारे में बात करूं, अगर ये 1 लीटर शरीर से पानी बाहर निकाल देगा तो इसको डेजर्ट में पानी कहाँ मिलेगा? तो इसलिए ये क्या करता है आपको पता है, एक तो पहले कभी पानी नहीं पीता, क्योंकि डेजर्ट में कभी पानी नहीं मिलता ही नहीं, पानी पिएगा क्या? तो आपको पता है कि सिर्फ इससे 10% वाटर ड्रिंक करता है, 90% शरीर को चलाने के लिए ये अपने सेल से ही वाटर लेता है। सेल के पास वाटर कहाँ से आता है भाई? कार्बोहाइड्रेट को तोड़ते हैं तो क्या बनता है, सी ओ टू और एच टू ओ बनता है कि नहीं बनता है? एच टू ओ स्टोर कर लो। तो 10% ही ये सिर्फ पानी लेता है और वो भी लिया तो लिया, नहीं तो छोड़ दो, और 90% वाटर ये अपने सेल से ही रिकवर करता है। तो इस तरीके से ये अपने शरीर में वाटर को बैलेंस करते हैं, क्योंकि अगर ये ना करें तो इनको पानी नहीं मिलेगा और ये मर जाएंगे, ठीक है। हम कैसे बैलेंस करते हैं कि हम ड्रिंक करते हैं बाहर से, क्योंकि हमारे पास पानी है और हमें यूरिया को निकालने के लिए भी 1 लीटर पानी चाहिए होता है, तो हम उतना पानी तो पीते ही हैं। आई बात समझ में?
Now let's talk about the camels. When the water is not available, the camel do not produce urine but store, still store the urea in the tissues and slowly dependent on the metabolic water. इसी तरीके से अगर मैं बात करूं किसकी, अगर मैं बात करूं किसकी, आ, कैमल की बात करूं तो कैमल भी कभी पानी नहीं पीता, मतलब एक बार में वो सत्तर सौ लीटर पानी पी लेता है और उसके बाद वो पानी को स्टोर कर लेता है इन द हम्प, ठीक है, और उसके बाद फिर वो पानी नहीं पिएगा, वो यूरिन भी नहीं जाएगा और फिर अपने शरीर में जो सेल्स में स्टोर वाटर है उसको यूज करता है। तो हर ऑर्गेनिज्म जो लैंड में रहता है बच्चों, वो अलग-अलग मैकेनिज्म से अपने शरीर में पानी को बचाता है, ठीक है। और जैसे फिशेज होती हैं, फ्रेश वाटर फिशेज ज़्यादा पानी बचाना नहीं, उनको पानी बाहर निकालना है, तो किस तरीके से निकाला बताया। मैराइन वाटर फिशेज जो होती हैं उनको अपने शरीर को बचाने के लिए क्या करना है, पानी पीना होता है, तो वो किस तरीके से काम करती है बताया मैंने। अगर टेरेस्ट्रियल की बात करूं तो टेरेस्ट्रियल में ये लोग पानी पी सकते हैं, पर इनके पास पानी है ही नहीं, तो क्या ये मर जाएंगे? नो, ये अपने सेल से पानी को लेना शुरू करते हैं अपने कार्यकलाप, अपना काम करने के लिए। तो सोचिए कितना इंटरेस्टिंग मैकेनिज्म है ये। मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आप रेगुलेट करते हैं, किस तरीके से फ्रेश वाटर रेगुलेट करता है, किस तरीके से मराइन एनवायरनमेंट में रेगुलेशन होता है और किस तरीके से आपका टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट में रेगुलेशन होता है। So this is all about the regulation of water and solute in the three environment, marine, freshwater and the terrestrial. So I hope you learned and enjoyed the video. This is very easy busy video. एक दो बार देखोगे तो चीजें आसानी से याद हो जाएंगी। So see you in the next class. Next class हम exactly human being का excretion शुरू करेंगे। Thank you so much. घर पे रहना और सेफ रहना और पढ़ाई करते रहना।